हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Hindi test series part 51 के बारे में दोस्तों। और हिंदी की ये टेस्ट सीरीज दोस्तों हमारी हिंदी पोस्टमार्टम क्लासेस नाम से जानी जाती है, जिसमें हम दोस्तों हिंदी से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर्स होते हैं उनको करते हुए चलते हैं। अगर आपने इससे पहले के दोस्तों 50 वीडियोस नहीं देखी हुई हैं तो उनको आप जरूर देख लीजिएगा। आप लोगों के यूकेपीएससी और Uksssc के सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं और आपको डायरेक्टली यहाँ से एग्जाम में दोस्तों प्रश्न देखने को मिलेंगे। इससे पहले दोस्तों फिफ्टी पार्ट तक हम लोग कर चुके हैं। आज फिफ्टी पार्ट में दोस्तों हम मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ लेसन से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे जो कि विभिन्न एग्जामिनेशंस में दोस्तों आए हुए हैं। तो ये 50 प्रश्न बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि मुहावरे और लोकोक्तियों से दोस्तों आपके सभी एग्जाम में एक या दो प्रश्न बनते हैं, ठीक है, भले ही आपके यूकेपीएससी को हो, Uksssc को हो या यूबीटीआर के हो। तो इसलिए दोस्तों ये टॉपिक मैं आज यहाँ पे आपको कवरअप करा रहा हूँ। वीडियो पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी दोस्तों वीडियो को जरूर शेयर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है दोस्तों तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। और इससे पहले के जो 50 वीडियो है दोस्तों जिसमें मैंने आपको हिंदी के लगभग लगभग सभी टॉपिक्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए हुए हैं, जो हिंदी की हमारी स्टार्टिंग की क्लासेस थी दोस्तों, उसमें मैंने आपको हिंदी का जो पोस्टमार्टम क्लासेस थी, जो बेसिकली उसके पार्ट्स थे, उसके बाद में गद्य पद्य वाला सेक्शन है, पत्र लेखन है, और उसके बाद में ये ऑब्जेक्टिव वाला सेशन है, प्रीवियस वाला सेशन है, सभी चीज़ें दोस्तों मैंने आपको इस सीरीज में हिंदी से संबंधित करवाई हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, उसने तो मेरी आंखें खोल दी, रेखांकित मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इसमें आंखें खोल दी जो है इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो आंखें खोल देना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? भ्रम को दूर करना। क्या होता है? भ्रम को दूर करना। तो उसने मेरी आंखें खोल दी, आंखें खोल दी का मतलब क्या होता है? भ्रम को दूर किया, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, आसमान फट जाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो आसमान फट जाने का सही अर्थ होता है दोस्तों अचानक आफत आ पड़ना। कहते नहीं कि अचानक मेरे ऊपर आसमान फट गया, यानी कि अचानक से आफत में पड़ जाना, ठीक है, यानी कि अचानक आफत में पड़ना। अगला प्रश्न है, अंडे का शहजादा का अर्थ क्या है? ठीक है दोस्तों, तो अंडे का शहजादा का अर्थ होता है दोस्तों क्या? अनुभवहीन व्यक्ति। क्या होता है? अनुभवहीन व्यक्ति होता है अंडे का शहजादा। अगला हमारा प्रश्न है, अक्ल का दुश्मन होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो अक्ल का दुश्मन होना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? महामूर्ख। कहते नहीं तू अक्ल का दुश्मन है, यानी कि तू महामूर्ख है, ठीक है। अगला प्रश्न है, आंख का पानी ढल जाना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो आंख का पानी ढल जाना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? निर्लज्ज हो जाना। क्या होता है? निर्लज्ज हो जाना, ठीक है। अगला प्रश्न है, अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो अंधे के हाथ बटेर लगना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? अपात्र को भी बड़ी सफलता मिलना, यानी कि अपात्र जो होता है, जो बिना मेहनत के किसी को सफलता मिल जाती है तो उसे कहते हैं अंधे के हाथ बटेर लगना।
अगला प्रश्न है, आंख लगना मुहावरे का क्या अर्थ है दोस्तों? तो आंख लगना मुहावरे का अर्थ होता है क्या दोस्तों? नींद आना। क्या होता है? नींद आना। कहते हैं ना अचानक से आंख लग गई यानी कि नींद आ गई, ठीक है। वहीं दोस्तों दिल लगी होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? दिल लगी होना मुहावरे का अर्थ होता है प्रेम होना। और जान से हाथ धोना मुहावरे का अर्थ होता है क्या? मृत्यु होना, ठीक है। अगला प्रश्न है, अंधे को दीपक दिखाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो अंधे को दीपक दिखाने का मतलब होता है दोस्तों क्या? ना समझ को उपदेश देना, ना समझ को उपदेश देना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका दोस्तों सही होगा, ठीक है। अंधे को दीपक दिखाना मतलब ना समझ को उपदेश देना। अगला प्रश्न है, आंखों में गड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो कहते हैं नहीं ये चीज़ मेरी आंखों में गड़ गई है, यानी कि वस्तु को पाने की उत्कृष्ट लालसा करना। तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों सही हो जाएगा आपका। आंखों में गड़ना का मतलब क्या होता है? वस्तु को पाने की उत्कृष्ट लालसा करना, यानी कि प्राप्त करने की उत्कृष्ट इच्छा, ठीक है। अगला है, अंडे सेना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अंडे सेना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? घर में बेकार बैठे हैं, कहते हैं तो घर में बैठ के अंडे सेक रहा है, यानी कि घर में बेकार बैठा हुआ है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अक्ल का पत्थर पड़ना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो अक्ल का पत्थर पड़ना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? बुद्धि भ्रष्ट होना। क्या होता है? बुद्धि भ्रष्ट होना होता है अक्ल का पत्थर पड़ना। अगला प्रश्न है, अंग अंग फूले न समाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो अंग अंग फूले न समाना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? बहुत आनंदित होना। कहते हैं नहीं तेरे अंग अंग फूले नहीं समा रहा, यानी कि तू बहुत आनंदित हो रहा है, ठीक है। अंग अंग फूले नहीं समाना मतलब होता है क्या? बहुत आनंदित होना, ठीक है। ऐसे कुछ अन्य मुहावरे हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पर आप अंग अंग फूले न समाना, इसका अर्थ होता है बहुत आनंदित होना। आंख दिखाना मुहावरे का अर्थ होता है क्रोध या गुस्सा प्रकट करना। अंगारू पर पैर रखना मुहावरे का अर्थ होता है जोखिम या मुसीबत मोल लेना। और गोबर गणेश करना का अर्थ होता है दोस्तों क्या? मूर्ख या बुद्धू या निकम्मा, ठीक है। मूर्ख व्यक्ति या गोबर कहते हैं ना तुमने गोबर गणेश कर दिया, यानी कि मूर्ख, बुद्धम या निकम्मा, ठीक है। तो ये सबके सब आपको मुहावरे दोस्तों याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, अंगारों पर पैर रखना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो वही होता है दोस्तों क्या? जान जोखिम में डालना या जोखिम मोल लेना, ये होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, आजकल के बच्चे माता पिता की आंखों में धूल झोंकने में कुशल है। जो रेखांकित वाक्य है धूल झोंकना, इसका सही अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो धूल झोंकना जो मुहावरा है इसका अर्थ होता है दोस्तों क्या? धोखा देना, ठीक है। क्या होता है? धोखा देना। अंधे की लकड़ी से क्या तात्पर्य है? तो अंधे की लकड़ी से दोस्तों तात्पर्य क्या? एक ही सहारा। क्या है? एक ही सहारा। अगला प्रश्न है, आंख चार होना या आंखें चार होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो आंखें चार होना मुहावरे का सही अर्थ है दोस्तों क्या? प्रेम होना। क्या होता है? प्रेम होना। अगला प्रश्न है, अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का दोस्तों सही अर्थ होता है क्या? बुद्धि भ्रष्ट होना। क्या? बुद्धि भ्रष्ट होना। अगला प्रश्न है, आंख दिखाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो आंख दिखाना दोस्तों ये मुहावरा है, इसका सही अर्थ होता है क्या? धमकी देना, यानी कि डराना, किसी को भी डराना, आंख दिखाना मतलब डराना या धमकी देना, ठीक है।
अगला प्रश्न है, आंख की किरकिरी होना का क्या अर्थ है? तो आंख की किरकिरी होना जो मुहावरा है दोस्तों, इसका अर्थ होता है आपका क्या? अप्रिय लगना। क्या होता है? अप्रिय लगना, यानी कि पसंद ना आना, आप ये कह सकते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना मुहावरे का सही अर्थ होता है क्या? अपनी प्रशंसा स्वयं करना। अगला प्रश्न है, अदृश्य शत्रु अर्थ के अनुरूप इसमें से कौन सा मुहावरा होगा? ठीक है, तो अदृश्य शत्रु, शत्रु में दोस्तों आपका जो अर्थ के अनुरूप उपयुक्त मुहावरा होगा वो होगा आस्तीन का सांप। कहते हैं आस्तीन का सांप, यानी कि अदृश्य शत्रु। ठीक है, आग में घी डालना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो आग में घी डालना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? क्रोधी को और अधिक उत्तेजित करना। कहते नहीं है कि आप आग में घी डालने का काम कर रहे हो, यानी कि क्रोधी को और अधिक उत्तेजित कर रहे हो। अगले प्रश्न की बात करते हैं, अवांछित संवाद अर्थ के लिए उपयुक्त मुहावरा कौन सा होगा? तो अवांछित संवाद दोस्तों कौन से मुहावरे का अर्थ होता है? ये होता है सिर खाना। सिर खाना जो मुहावरा होता है उसका अर्थ होता है क्या? अवांछित संवाद, यानी कि ठीक है, अवांछित संवाद के लिए उपयुक्त मुहावरा है सिर खाना। ठीक है, सिर खपाने का अर्थ होता है सोच विचार करना। सिर खपाना मतलब सोच विचार करना, सिर खाना मतलब अवांछित संवाद करना। ठीक है, सिर नीचा होने का मतलब होता है निर्लज्ज होना। ठीक है, और सिर पड़ना का अर्थ होता है दायित्व आना। अगला है आंख फेरना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो आंख फेरना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? पहले जैसा प्रेम न रखना। क्या होता है? पहले जैसा प्रेम न रखना। अगला प्रश्न है, आंख का काजल चुराना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? तो आंख का काजल चुराना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? सामने या पास की वस्तु को चुरा लेना। ठीक है, सामने या पास रखी वस्तु को चुरा लेना मतलब आंख का काजल चुरा लेना। आकाश पाताल एक करना मुहावरे का क्या अर्थ होता है दोस्तों? तो आकाश पाताल एक करना मुहावरे का अर्थ होता है बहुत भारी प्रयास करना। कहते हैं मैंने इसके लिए आकाश पाताल एक कर दिया, यानी कि बहुत मेहनत की, यानी कि बहुत ज़्यादा प्रयास किया, तो बहुत भारी प्रयास करना। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों आपको मुहावरों का अर्थ बताना है। आंखें भराना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? आंखें भराना मुहावरे का अर्थ होता है भाव विभोर होना। क्या होता है? भाव विभोर होना। ठीक है, अंडे का शहजादा, तो ये मैंने आपको बताया था, अंडे का शहजादे का मतलब क्या होता है? अनुभवहीन व्यक्ति। आग बिछाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? प्रतीक्षा करना। क्या होता है? प्रतीक्षा करना। कि आग बिछाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? प्रतीक्षा करना होता है। ठीक है, अगला है अपना राग अलापना। तो अपना राग अलापना जो ये मुहावरा है दोस्तों, इसका शर्त सही अर्थ होता है अपनी ही बात को कहते रहना। क्या? अपनी ही बात को कहते रहना, अपना राग अलापना। अब दोस्तों जो रेखांकित वाक्य है इसका आपको सही आंसर बताना है मुहावरे के आधार पर। ठीक है, देखिए, व्यापार में ज़्यादा धन लगाने की सीख न मानकर राजन ने अपने पैरों पर आप ही कुल्हाड़ी मान ली, यानी कि राजन ने अपने पैरों पर अपने आप ही कुल्हाड़ी मान ली। तो इसके लिए इसका मूलतः इस मुहावरे का अर्थ पूछा गया है, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने मुहावरे का अर्थ क्या होता है? अपना नुकसान खुद करना। क्या होता है? अपना नुकसान खुद करना होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं। मोहन ने अपने मित्र के साथ ऐसा दगा किया कि अब वह उससे आंखें मिलाने की हिम्मत नहीं कर सकता। तो आंखें मिलाने की हिम्मत ना कर पाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? सामना करना, यानी कि वह उसका आप सामना नहीं कर पाता है, इसलिए इसने उस पर धोखा दिया, ठीक है। आकाश पाताल एक करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? आकाश पाताल एक करना मतलब होता है पूरी शक्ति लगा देना, यानी कि बहुत मेहनत करना, ठीक है। तो मुहावरे दोस्तों देखिए सभी ये मुहावरे जो है एग्जाम में पूछे गए हैं, और कभी कभार क्या होगा ना, आपको एक ही मुहावरे के एक से अधिक अर्थ निकलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग वो चीज़ें करनी होती हैं, ठीक है। जैसे कि आकाश पाताल एक करना कहीं कहीं आपको दिखाएगा इसमें क्या पूरी शक्ति एक कर देना, ठीक है। या कहीं कहीं आपको लिखा हुआ आएगा कि बहुत भारी प्रयास करना, यानी कि बहुत ज़्यादा मेहनत करना, ठीक है, इस प्रकार से। अगला प्रश्न है अपना रंग जमाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो अपना रंग जमाना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? प्रभावित करना। अगला प्रश्न है अंजर पंजर ढीले करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अंजर पंजर ढीले करना मुहावरे का अर्थ होता है बुरी तरह मारना। अगला प्रश्न है आनाकानी करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो टाल मटोल करना, यानी कि आनाकानी करना मतलब टाल मटोल करना। अचानक घबरा जाना अर्थ के लिए उपयुक्त तो मुहावरा कौन सा है, यानी कि अचानक घबरा जाने के लिए कौन सा मुहावरा दोस्तों उपयुक्त होगा? तो ये होगा हाथों के तोते उड़ना। हाथों के तोते उड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? अचानक घबरा जाना, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप निम्नलिखित विकल्पों में अचानक घबरा जाना के लिए उचित मुहावरा होगा हाथों के तोते तोड़ना। अन्य मुहावरों के अर्थ देखिए, हक्का बक्का रह जाने का अर्थ क्या होता है? भौचक्का रहना। हक्का बक्का रह जाना मतलब भौचक्का रहना, ठीक है। भीगी बिल्ली बनना मतलब भयभीत हो जाना या फिर डर जाना, ठीक है। और वहीं अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारने का अर्थ होता है जानबूझकर स्वयं को संकट में डालना, ठीक है। ये आपको याद रखने हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, आधा तीतर आधा बटेर होना का क्या अर्थ है दोस्तों? तो आधा तीतर आधा बटेर का अर्थ होता है क्या? छोटा बड़ा होना, ठीक है, छोटा बड़ा होना। अब देखिए दोस्तों ऑप्शंस बहुत ज़्यादा मेन होते हैं, छोटा बड़ा होना, बेमेल तथा बेढंगा होना, असंभव काम करना या रंग बिरंगा होना। तो आधा तीतर आधा बटेर का अर्थ होता है छोटा बड़ा होना, ठीक है। या आप कह सकते हैं दोस्तों बेमे बेमेल होना भी कह सकते हैं आप, ठीक है। बेमेल होना या बेढंगा होना, ये भी ये भी वही होता है, आधा तीतर आधा बटेर, ठीक है। तो आधा तीतर आधा बटेर होना का मतलब होगा ये होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आप सही मारिए यहाँ पे, बेमेल और बेढंगा होना, ठीक है। आधा तीतर आधा बटेर यानी कि बेमेल और बेढंगा होना, कि आधा तीतर आधा तीतर जैसा आधा बटेर जैसा, यानी कि बेमेल है यानी कि बेढंगा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका सही आंसर। अगले प्रश्न की बात करते हैं, अपनी खिचड़ी अलग पकाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो अपनी खिचड़ी अलग पकाना मुहावरे का अर्थ होगा सबसे अलग रहना। क्या होगा? सबसे अलग रहना या सबसे अलग विचार रखना। आधा तीतर आधा बटेर वही है दोस्तों कि दो चीज़ों का मिश्रण होना, यानी कि या बे, बेमेल चीज़ों का मिश्रण होना यहाँ पे, ठीक है। क्या बेमेल चीज़ों का मिश्रण होना यानी कि बेमेल होना या बेढंगा होना। अगला प्रश्न है अरण्य रोदन मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो अरण्य रोदन जो होता है मुहावरा, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है दोस्तों क्या? निरर्थक। क्या होता है? निरर्थक या ऐसा कथन जिस पर कोई ध्यान न दे उसके लिए प्रयुक्त होता है क्या? अरण्य रोदन। अगला प्रश्न है हमारा अंगार सिर पर धर लेना दे मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो अंगार सिर पर धर लेना मुहावरे का सही अर्थ होगा दोस्तों क्या? कठिन विपत्ति को सहना। अगला प्रश्न है अधजल गगरी छलकत जाए उक्त मुहावरे के लिए वाक्य बताएं। तो अधगल जज गगरी छलकत जाए, जो मुहावरे का अर्थ होता है वो क्या होता है दोस्तों? कम गुण वाला व्यक्ति दिखावा बहुत करता है, ठीक है, यानी कि कम गुण वाले व्यक्ति का दिखावा करना, इसका अर्थ होता है कि अधगल जज गगरी छलकत जाए, ठीक है। तो कम गुण वाला व्यक्ति बहुत दिखावा करता है, यह दोस्तों इसके लिए क्या होगा? उपयुक्त वाक्य होगा, ठीक है। याद रखना है आपको कि अज्जल अज्जल गगरी छलकत जाए मुहावरे का उचित अर्थ है कम गुण वाला व्यक्ति दिखावा बहुत करता है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, आलोचना करना के लिए उपयुक्त मुहावरा। आलोचना करने के लिए कौन से मुहावरे का प्रयोग दोस्तों किया जाएगा? तो इसका मुहावरा होगा क्या? टीका टिप्पणी करना, ठीक है, टीका टिप्पणी करना होगा आलोचना करने के लिए उपयुक्त मुहावरा, क्या? टीका टिप्पणी करना, ठीक है। ऐसे कुछ अन्य मुहावरे भी हैं, वो भी देख लेते हैं, ठीक है। आलोचना करने हेतु उपयुक्त जो मुहावरा है वो है टीका टिप्पणी करना। और शेष मुहावरे देखिए, जी छोटा करना मुहावरे का अर्थ होता है दुखी होना, दांत दिखाना मुहावरे का अर्थ होता है खीस काटना, और दो टूक बात करना का मतलब क्या होता है? स्पष्ट कह देना। अगला प्रश्न है, ईश्वर की माया डैश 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 लोकोक्ति को पूर्ण कीजिए, ठीक है। तो ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका आपका सही हो जाएगा। ईश्वर की माया कहीं धूप कहीं छाया, यानी कि भगवान की माया ही बिल्कुल अलग सी है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, उंगली उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो उंगली उठाना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? दोष की ओर संकेत करना। क्या होता है? दोष की ओर संकेत करना। तो उंगली उठाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है दोस्तों? ये होता है दोष की ओर संकेत करना। क्या? दोष की ओर संकेत करना। अगले प्रश्न की बात करते हैं, ऊंट के मुंह में जीरे का अर्थ क्या होता है दोस्तों? कि ऊंट के मुंह में जीरा होना यानी कि बहुत अधिक खाने वाले को बहुत कम देना, ठीक है, या बहुत अधिक की लालसा करने वाले को बहुत कम मिलना, तो बहुत अधिक खाने वाले को बहुत कम देना या बहुत अधिक की लालसा करने वाले को बहुत कम मिलना, ये होता है दोस्तों क्या? ऊंट के मुंह में जीरा होना, यानी कि जिसकी चाह बहुत ज़्यादा है, इच्छाएं बहुत अधिक है, लेकिन उसे थोड़ा बहुत प्राप्त होता है, तो उसका ये होता है, ठीक है। ऐसे ऊँट के मुँह में जीरा का सही अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है बहुत थोड़ा। ऊँट के मुँह में जीरा का सही अर्थ क्या होता है दोस्तों? बहुत थोड़ा होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का क्या अर्थ होता है दोस्तों? तो उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? चालाकी भांप जाना। कहते नहीं कि हम तो उड़ती चिड़ियाओं के पर पहचान लेते हैं कितने हैं, यानी कि चालाकी को भांप जाते हैं, चालाकी भांप लेना होगा इसका, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें मुहावरे और लोकोक्ति वाला सेक्शन करना होता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट एक सेक्शन है, और इसमें ये चीज़ें आपको याद ही करनी पड़ेंगी या प्रैक्टिस करनी पड़ेंगी। जिस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में आते हैं वैसे ही अगर आप प्रैक्टिस करते हैं दोस्तों तो मैक्सिमम बार क्या होता है कि जो हमारा ये चीज़ें होती है ना, मुहावरे हो गया, लोकोक्तियाँ हो गया, ये रिपीट होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो आपको उसके अकॉर्डिंग ही पढ़ना है, ठीक है। उल्टी मारना मा, माला फेरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है दोस्तों? तो उल्टी माला फेरना मुहावरे का सही अर्थ होता है किसी का बुरा सोचना। क्या होता है? किसी का बुरा सोचना। अगला प्रश्न है, एक आंख न बहाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? यानी कि बिल्कुल अच्छा न लगना। कहते हैं कि वो मुझे एक आंख भी नहीं भाता, यानी कि वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और मुहावरे में दोस्तों एक और चीज़ होती है ना कि आप ऑप्शंस के अनुसार भी मुहावरों को सही कर सकते हैं, बस बात होती है मुहावरे पहचानने की। एकमात्र सहारा मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा कि एक ही मात्र सहारा, ठीक है। तो मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? अंधे की लाठी होना। अंधे की लाठी होना मतलब अंधे की जो लाठी होती है वह उसका एकमात्र सहारा होती है। तो उसी प्रकार से एकमात्र सहारा मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? अंधे की लाठी होना, ठीक है। ऐसे कुछ और उदाहरण देखिए दोस्तों, एकमात्र सहारा अंधे की लाठी होना, आंखों का तारा होना यानी कि अत्यंत प्यारा होना, आंखें बिछाना का मतलब होता है हृदय से आभार करना, और नाक का बाल होना का मतलब होता है क्या? बहुत प्रिय होना। अगला प्रश्न है, एक तो नौकरी गई और पैसों से भरा बैग चोरी हो गया, वाक्य के लिए उपयुक्त कौन सा मुहावरा होगा? ठीक है, तो एक तो नौकरी गई, ऊपर से पैसों से भरा बैग भी चोरी हो गया, तो इसके लिए उपयुक्त जो मुहावरा होगा वह होगा कंगाली में आटा गीला होना। क्या? कंगाली में आटा गीला होना। वैसे ही कंगाली है, ऊपर से आटा भी गीला हो गया, यानी कि नुकसान होना आप ये कह सकते हैं, या गरीबी में जीना, इस प्रकार से, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, या अगला एक दो एग्जाम्पल और है दोस्तों कि कभी ना घना कभी मुट्ठी भर चना, ठीक है। इसका अर्थ होता है क्या? मनुष्य की स्थिति हमेशा एक समान नहीं रहती। इसी प्रकार से खग जाने खग की ही भाषा, यानी कि जो जिस संगत में रहता है उसे उसका पूरा भेद जानता है। काला अक्षर भैंस बराबर, यानी कि अनपढ़ मनुष्य, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। और जो कंगाली में आटा गीला मुहावरे का सही अर्थ होता है मुसीबत के समय में समय और अधिक मुसीबत आ जाना, ठीक है। अगला प्रश्न है, ऐरा गहरा नत्थु खैरा मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होता है? तो ऐरा गहरा नत्थु खैरा लोकोक्ति का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? मामूली आदमी। कहते नहीं ऐरा गहरा नत्थु गहरे से ना बात नहीं करता, यानी कि मामूली आदमी कह सकते हैं आप, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, कट जाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो कट जाना मुहावरे का अर्थ होता है दोस्तों क्या? आंखें चुराना। क्या होता है? आंखें चुराना, ठीक है। अगला प्रश्न है, कान का कच्चा होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो कान का कच्चा होना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों सुनी सुनाई बातों पर विश्वास कर लेना। क्या? सुनी सुनाई बातों पर विश्वास कर लेना, यानी कि जो हर किसी की बातों में आ जाता है वो होता है कान का कच्चा आदमी, ठीक है, या बिना सोचे किसी की बात पर विश्वास कर लेना। अगला है, कूप मंडूक होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो कूप मंडूक होना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? सीमित ज्ञान या फिर सीमित अनुभव होना। अगला प्रश्न है, कलई खल खुलना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो कलई खुलना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? भेद प्रकट करना। क्या होता है? भेद प्रकट करना। और वही दूध का दूध और पानी का पानी होना, यानी कि दूध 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 का दूध पानी का पानी होना, यानी कि सच्चाई का पता लगना। अगला है दोस्तों, कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो कान भरना मुहावरे का सही अर्थ होता है क्या? चुगली करना। क्या होता है दोस्तों? चुगली करना। अगला है, कपटी मित्र किस मुहावरे का सही अर्थ है? तो आस्तीन का सांप होना दोस्तों कहते हैं क्या? कपटी मित्र, ठीक है। आस्तीन का सांप होना यानी कि कपटी मित्र होना, ठीक है। तो कपटी मित्र के लिए उपयुक्त मुहावरा होगा आस्तीन का सांप होना। वहीं दोस्तों काठ का उल्लू होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? महामूर्ख होना। और अक्ल का दुश्मन होना मुहावरे का अर्थ होता है क्या? मूर्ख होना। अगले प्रश्न की बात करते हैं, कीचड़ उछालना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो कीचड़ उछालना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों बदनाम करना। क्या होता है? बदनाम करना। अगले प्रश्न की बात करते हैं, कागजी घोड़े दौड़ाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो कागजी घोड़े दौड़ाना मुहावरे का सही अर्थ होता है तो नकली घोड़े दौड़ाना ये तो नहीं होगा, बहुत परिश्रम करना व्यर्थ की लिखी पढ़नी। तो कागजी घोड़े दौड़ाने का मतलब होता है क्या? व्यर्थ का की लिखा पढ़ी करना। क्या? व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना, ठीक है।
अगला प्रश्न है, कान पकड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? कान पकड़ना मुहावरे का सही अर्थ होता है प्रतिज्ञा करना, ठीक है। इसी प्रकार से अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, किनारे लगना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो इसका सही अर्थ होता है काम पूरा करना। किनारे लगने का मुहावरे का सही अर्थ है क्या? काम पूरा करना। इसी प्रकार से काम से बेचने के लिए बहाना बनाना जो मुहावरा है इसका सही अर्थ क्या होगा? तो काम से बचने के लिए जो बहाना बनाना इसके लिए सही शब्द होगा दोस्तों क्या? जी चुराना। क्या? जी चुराना यानी कि काम चोरी करना। अगला प्रश्न है, कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? ये होता है गुपचुप निंदा करना। क्या होता है? गुपचुप निंदा करना। अगला प्रश्न है, कठिन कार्य में सफलता प्राप्त करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो ये होता है गढ़ जीत लेना, ठीक है। कठिन कार्य में सफलता प्राप्त करना, इसके लिए उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? गढ़ जीत लेना होगा, ठीक है। इसी प्रकार से परीक्षा में कठिन प्रश्नों को देखकर मेरी अक्ल चकराने लगी, वाक्य में आए मुहावरे का अर्थ कौन सा विकल्प दर्शाता है, ठीक है। तो परीक्षा में कठिन प्रश्नों को देखकर मेरी अक्ल चकराने लगी, इसके लिए दोस्तों उपयुक्त मुहावरा होगा क्या? कुछ समझ में ना आना। क्या? कुछ समझ में ना आना, ठीक है, याद रखना दोस्तों आपको। ऐसे ही खेत रहना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो खेत रहना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? युद्ध में शहीद होना। क्या? युद्ध में शहीद होना, ठीक है। ऐसे अगला प्रश्न है, खिचड़ी पकाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो खिचड़ी पकाना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? किसी षड्यंत्र की तैयारी करना। क्या? किसी षड्यंत्र की तैयारी करना। अगला है, खल की दवा पीठ की पूजा मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो खल की दवा पीठ की पूजा मुहावरे का सही अर्थ होता है दुष्ट लोग पीटने से ही ठीक रहते हैं। तो खल की दवा पीठ की पूजा यानी कि दुष्ट लोगों को पीटने से ही वह सही रहते हैं। अगला प्रश्न है, काफूर होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो काफूर होना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? भाग जाना। क्या? भाग जाना। अगला प्रश्न है, काठ होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो काठ होना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों, या आप कह सकते हैं काठ, काठ होना मतलब स्तब्ध, स्तब्ध होना। क्या स्तब्ध होना? एक होता है दोस्तों क्या? काठ का उल्लू होना यानी कि मूर्ख होना। काठ का उल्लू होता है क्या? मूर्ख, ठीक है। और वही काठ होने का मतलब होता है क्या? स्तब्ध होना, ठीक है। अगला प्रश्न है, कोड़ में खाज होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? तो कोड़ में खाज होना मुहावरे का सही अर्थ है दोस्तों दुख पर और अधिक दुख हो जाना, दुख पर और अधिक दुख होना यानी कि कोड़ में खाज होना, ठीक है। और अगला प्रश्न है, काठ का उल्लू होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो काठ का उल्लू होना मुहावरे का सही अर्थ होता है दोस्तों क्या? मूर्ख होना, ठीक है। और वहीं परीक्षा में कठिन प्रश्नों को देखकर मेरी अक्ल चकराने लगी, इसके लिए सही जो अर्थ होगा क्या होगा? कुछ समझ में न आना। तो ये थे दोस्तों आपके पिछहत्तर प्रश्न जो कि मुहावरे और लोकोक्ति सेक्शन से थे और एग्जाम में दोस्तों बहुत बार ये प्रश्न पूछे भी जाते रहे हैं। और दोस्तों I hope आप लोगों को ये प्रश्न अच्छे भी लगे होंगे। तो वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ कि इसके बाद में कौन से टॉपिक के क्वेश्चन आप लोगों को करवाने हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए मैंने विलोम शब्द करवा दिए हैं, पर्यायवाची करवा दिए हैं, हालांकि मैंने इनके पचास पचास क्वेश्चन ही दोस्तों अभी तक करवाए हुए हैं, ठीक है। बाकी मैंने आपको विराम विराम चिन्हों से संबंधित प्रश्न करवा दिए हैं, पत्र लेखन मैंने आपको पूरा कंप्लीट करवा दिया था पहले, ठीक है। जनसंचार, पत्रकारिता वगैरह वगैरह ये वाला सेक्शन भी करा दिया, गद्य पद्य वाला सेक्शन भी मैंने आपको पूरा करवा दिया है, ठीक है, शब्द विचार, तत्सम तद्भव की भी एक दो वीडियोज मैंने आपको करवाई हुई है। तो आप इसके अलावा दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपको कौन से टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए। और दोस्तों एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा, अगर आपको हिंदी के टेस्ट लगाने हैं ना, हिंदी के टेस्ट अटैम्प्ट करने हैं आपके आगामी एग्जाम से तो, तो आप प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy tricks को डाउनलोड कर लीजिएगा। उसमें हिंदी टेस्ट सीरीज का दोस्तों एक बैच है जिसमें आपको दस हज़ार से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिल जाते हैं जिनको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी आपको दोस्तों हिंदी में बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। बाकी अगर आपने इससे पहले की वीडियोज़ को नहीं देखा हुआ है तो आप उनको भी जरूर देख लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।